गुद मॉर्निंग फेंड्स यूट्यूब के ओनलाइन चनल 90 प्लस में आपका वेलकम है आईए अपने ज्ञान को अपने नॉलेज को हम बढ़ाने के तरब एक कदम और लेते हैं और कुछ नया सिखते हैं आईए आज का जो टॉपिक है वह हमारा ऑक्सिडेशन और हमारा ऑक्सिडेशन को डिफान करते हैं जहां पर यह प्रोसेस होते हैं क्या प्रोसेस है एडिशन और और उक्सिजयन होगा तो श्यक्ति नियुक्ति एक जैनल फॉरमुला यह एलिमेंट प्लस उक्सिजण इक उव्षड वकसाइड यानि कि तेख रहा कार्बन है इसमें oxygen हो गया तुह हम कहाधे है ऑइक हैं कर रहा है कि अक्सीडेशन हो रहा है अब फिर समझगें जब ऑखिशिए नमेंट में अगर होता है तो उसे हम कहते हैं अगर켜 ऑपको चेमिक प्रो रहा में इसी एलिमेंट का अगर करो या फिर हाइडोजन रिमीर हो रहा तो इसे आप कह जाते हैं कि यहां पे Oxidation process हो रहा है Oxidation reactions हो रही है ठीक है चलिए जैसे यहां पर देख रहे है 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 hydrogen sulphide है और यहां पर है chlorine देखे है hydrogen हट गया क्लोरिन के साथ आ गया sulfur अखेला हो गया है यह निए sulfur से है hydrogen हट गया तो sulfur का क्या हो गया Oxidation हो गया ठीक है तो आप समझ गया होंगे कि Oxidation क्या है Oxidation है आपका किसी इलिमेंट से या Compound से hydrogen का हटना या फिर किसी इलिमेंट में oxygen का जुड़ना यह क्या है Oxidation मैं पर फिर से आपको बता दो किसी इलिमेंट में Oxygen का एड होना ही Oxidation है और किसी Compound से hydrogen का हटना ही क्या है Oxidation है आई इसके इसका पर लेते हैं ठीक है यह आपके इसांस में लिखना है यह इस तरह से लिखेंगे तो इसके पास कोई option नहीं आजाए कि आपका माक्स नहीं दे ठीक है और कातेगा नहीं आपका माक्स वह 100 पर सेंट देने के लिए तैयार रहेगा ठीक है चलिए Oxidation इसे एक टेमिकल प्रोशेश से हैं रहेगा रहेगा अपको नहींदेश दिआसेमिया में नहीं चुर्सेशन पूरी तरह समयजिम्गा हुग अगर नहीं आ यहाँ घुताओ किसी किसी बी सबस्टांस से रिप्टेशन का रिप्टेशन और हट गया है है तो यह भी हम क्या कहेंगे यह यहां पर है यह अलग हो गया तो ऑक्षिडेशन आपका क्लियर हो गया अब रिदेक्शन का है इसका अपोजीट है इसका अपोजीट है यह अपका अपोजीट हो गया है तो आपके लिजी हो गया समझना बहुत इजी हो गया है ठीक है आई यह देख लेते हैं इसको इक्जांपल की सथ समझें अधिशन ओफ दो दो कहा है नाइट्रोजन में हाइड्रोजन जोडएंगे अम्मोनिया बने यह इंपोर्टन रियक्शन नाइट्रोजन प्लस 3-2 बिफ्स-2-2-3 नाइट्रोजन यह हईड्रोजन अर्येजुँ बना आपका एनस थी इसको बोलते हैं अम्मोनिय ठीक ह आप याद रखेगा तो एडिशन आप समझ गया अब अजी रिमूबल आपक्सिजन ठीक है रिमूबल आपक्सिजन क्या होगा अगर किसी ऑक्साइट में अगर ऑक्सिजन हट जाए तो इसवां कहेंगे रिडक्शन देखिए हम एच जी हो है मर्कुरिक उक्साइड इसमें से आप इसको अच्छे तरह करते हैं कि ऑक्सिजन का एडिशन होता है रिमूबल आपक्सिजन होता है चलिए इसका आपने देखा और इसी एक्जाम्पल्स को आप अपने देमाग में बैठाए और एक्जाम्स की तैयारी कीजिए ठीक है चलिए इसी के साथ यह टोपिक्स खतम हो गया है और मैं नेक्स्ट टोपिक्स में फिर आउंगा और आपको एक नया चीज़ पढ़ाऊंगा ऐसी नया नहीं चीज़े एड होते रहेंगे और आपका ग्यान बढ़ता रहेंगा पंदर फर तक हर चीज़ कंपलीट हो जाएग थिंक अपने सही रखें ठीक है चलिए जय ही जय भारत थेंक यू